स्वागत है आपका हमारे शो Tabseabtak में, powered by Lovely professional university. आज हम आपको एक बेहद ही खास मेहमान से रूबरू कराने वाले हैं जो आप किसी परिचय के मोहताज नहीं हैं। इन्होंने अपने अभिनय से सबका दिल जीता है। Hello sir, welcome to the show. Sir, आप अपने शुरुआती दिनों के बारे में बताइए कि आपकी पढ़ाई लिखाई, स्कूलिंग कहाँ पे हुई, कहाँ से आप बिलोंग करते
मैं दरभंगा ज़िला Bihar से हूँ। वहीं पे मेरी स्कूलिंग हुई और वहीं से मैंने ट्वेल्थ किया। उसके बाद मैं ग्रेजुएशन और इंजीनियरिंग की तैयारी करने के लिए दिल्ली आ गया और वहीं पे मेरे बड़े भाई थे, तो उन्होंने मुझे बोला कि पार्ट टाइम तुम थिएटर भी कर सकते हो।
हैं? जी। जी।
तो पार्ट टाइम थिएटर करने लगा, फिर इंजीनियरिंग ग्रेजुएशन सब पीछे छूट गया और उसके बाद मैं थिएटर में इतना रम गया कि दो तीन साल फ्रीलांस थिएटर करने के बाद श्री राम सेंटर में एडमिशन हो गया। फिर दो तीन साल फ्रीलांस थिएटर करने के बाद एनएसडी में एडमिशन हो गया। फिर उसके बाद वहाँ की रेपेट्री कंपनी में एक साल काम किया और फिर उसके बाद वहीं से मुझे पहली फिल्म मिली Highway. उसके बाद मैं मुंबई आ गया।
अच्छा, तो मतलब हम ये कह सकते हैं कि दिल्ली से ही आप काम लेके बॉम्बे आए थे।
हाँ, पहला काम तो दिल्ली से ही मिला था मुझे।
अच्छा, तो अमूमन होता ये है कि जैसे छोटे शहरों में, जैसे आपके फैमिली मेंबर्स ने बोला कि आपको इंजीनियर बनना है, तो जब आपने बोला कि नहीं इंजीनियर नहीं, मुझे अब प्रॉपर थिएटर करना है और एज एन एक्टर एस्टैब्लिश होना है, तो उस टाइम कितना सपोर्ट किया उन्होंने?
हाँ। हाँ। नहीं, फैमिली वाले तो नहीं करते हैं सपोर्ट, वो तो बहुत उनके लिए कि ये क्या फील्ड है, ये क्या नहीं है, ऐसे डांटते हैं। लेकिन एक्चुअली मेरा भाई थोड़ा पढ़ा लिखा था, तो उसने बोला कि नहीं ये भी एक कैरियर बन सकता है, तो उन्होंने मुझे मतलब सपोर्ट किया, बड़े भाई ने। फैमिली वाले तो कभी सपोर्ट नहीं करते।
अच्छा, तो दिल्ली में मतलब पढ़ाई के साथ साथ आपने थिएटर किया। National School of Drama में आप कब गए?
मैं 2008 में मेरा एडमिशन हुआ और 2011 का पास आउट हूँ।
अच्छा अच्छा, तो फिर आ, मतलब एनएसडी पास होने के बाद आप दिल्ली नहीं रुके?
हाँ। नहीं नहीं नहीं, मैं वहाँ रेपेटरी कंपनी में एक साल काम किया।
जी।
वहाँ एक प्रोफेशनल एक्टरों का ग्रुप होता है, रेपेटरी कंपनी में एक साल काम किया।
जी जी।
वहीं पे श्री राम सेंटर में ऑडिशंस चल रहे थे, तो वहीं पे मैंने जाके ऑडिशन दिया तो मुझे Highway फिल्म मिला।
अच्छा, तो लगभग मतलब दिल्ली जब आए तो लगभग कितने सालों तक आपने थिएटर किया?
लगभग दिल्ली में मैं टोटल अगर पूरा इंस्टीट्यूट जोड़ के बोलूँ तो तेरह साल मैंने थिएटर किया।
क्योंकि अमूमन लोगों को लगता है कि बस दिल्ली से बॉम्बे आए और आप काम मिल जाता है तो।
नहीं नहीं नहीं, मैं लंबे समय तक मैंने थिएटर किया है। और वो भी मैं तो मेरी दिली इच्छा थी कि मैं रेपेटरी छः साल कंप्लीट करूँ, वहाँ छः साल आप कर, कर सकते हैं, लेकिन वो संयोग से मुझे Highway फिल्म मिल गई उसके बाद मैंने बोला कि अब मुझे चलना चाहिए, तो मैं मुंबई आ गया।
तो बॉम्बे आने के बाद जब आपने इम्तियाज सर की Highway फिल्म की, उसके बाद मतलब आपको फिर क्या-क्या स्ट्रगल करना पड़ा या और दूसरे काम आपको मिलने आसान हो गए? क्या?
नहीं, लोग मेरे मेरे साथ प्रॉब्लम ये है कि मेरे काम की लोग तारीफ़ करते हैं, देखते हैं जब भी आता है तो, लेकिन काम मिलने का जो प्रोसेस है ना, वो यहाँ पे बहुत डिफ़िकल्ट है। यहाँ पे आपको मतलब ऑडिशन देना, बार बार लोगों को जाकर बताना कि मैंने ये काम किया है, मैंने ये काम किया है, ये करना, तो वो थोड़ा टफ रहता है। जो जो गैप आता है ना एक काम से दूसरे काम के बीच, वो थोड़ा कठिन रहता है। तो उसी में घूमते फिरते Aram Nagar part one, part two, old MHADA पूरा छान मारे, कहाँ काम मिले, कहाँ काम मिले, तो उसके लिए भटकते रहे।
तो जब आप काम ढूँढने जाते होंगे, जैसे काम मिलता होगा तो अच्छा लगता होगा, जब काम नहीं होता होगा तो उस टाइम बहुत डीमोटिवेशन होता होगा। तो जब ऐसा वक्त आता है तो आप कैसे अपने आप को मोटिवेट करते हैं?
वो तो डिमोटिवेशन आता ही है, लेकिन अब उस समय शांत हो जाइए। जब कुछ नहीं हो रहा है अच्छा आपके साथ, तो आपको शांत हो जाना चाहिए। अच्छा खाना बनाओ, अच्छा किताब पढ़ो, अच्छी फिल्में देखो, यही सब आपका दवा जैसे काम करता है।
Highway फिल्म मिल गई बॉम्बे में, तो उसके बाद फिर से आपका वही प्रोसेस जैसे एज अ ऑडिशन देना, रोज ऑडिशन देना?
हाँ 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 हाँ, वो सब ऑडिशन देना, हर काम मुझे ऑडिशन से ही मिला है।
जी।
तो कोई कोई काम होता है जो कि डायरेक्टर के अप्रोच से मिल जाता है, लेकिन अभी तक ऐसा नहीं शुरू हुआ है कि डायरेक्ट आपको काम मिल जाए।
जी।
हर काम ऑडिशन देने के बाद ही मिलता है और लगभग नौ दस साल से ऑडिशन ही दे रहा हूँ और उसी से काम मिल रहा है।
ऐसा भी कहते हैं बॉम्बे में कि जैसे आप एनएसडी से हैं तो आपकी एक लॉबी है, एनएसडी के लोग हैं, आपके सीनियर्स हैं, तो क्या उनका सपोर्ट मिलता है?
सपोर्ट, हाँ, मतलब मोरली सपोर्ट तो मिलता है बातचीत से कि अभी समय आएगा, मिलेगा काम, मिलेगा काम मिलेगा, लेकिन काम में कोई सपोर्ट नहीं मिलता। सबका अपना अपना रास्ता रहता है, सब अपने अपने रास्ते से चल रहे होते। लेकिन हाँ कि मिल गए तो बोले अच्छा काम किया तूने, अच्छा लगा, इस तरह का सपोर्ट तो रहता ही है।
बाकी किसी तरह का सपोर्ट नहीं?
बाकी काम का तो सपोर्ट आपको ऑडिशन देना है, आपको खुद ही जाना है, आपको खुद ही काम लेना है।
अभी जो अ, अभी अ, मतलब इस साल की जो सबसे हिट सीरीज़ है panchayat 2, उसमें आपका जो वर्चस्व है वो सबसे ज़्यादा है। बल्कि अभी मैं एक दिन आर्टिकल भी देख रहा था इंडियन इकोनॉमिक्स टाइम्स में आपका वो डायलॉग के साथ मेम्स बन रहे हैं कि देख रहा है विनोद।
तो ये Panchayat कैसे घटी आपके साथ?
Panchayat फर्स्ट सीजन में मैंने एक सीन किया था, वो ऑडिशन से क्रैक किया था, और संयोग से सेकेंड सीजन में इतना बड़ा रोल बन जाएगा ये मुझे भी पता नहीं था, लेकिन राइटर सर ने लिखा, उन्होंने दिया, विश्वास किया, फिर मैंने किया।
जी। अच्छा।
जब कर लिया था तब तब भी पता नहीं था कि ये इतना वायरल हो जाएगा, ये इतना हिट हो जाएगा। लेकिन जब सीज़न आया, लोगों ने खूब प्रशंसा किया, उसके बाद दो तीन वेव में इसके चले मीम्स।
जी।
एक बार तो हॉलीवुड एक्टरों से कंपेयर किया गया कि ये परफॉर्मेंस उसके बराबर है, फिर उसके बाद देख रहा है विनोद चला, तो अभी रिंकी वाला चल रहा है, तो ऐसे कर कर के मतलब लोग कनेक्ट कर गए उस कैरेक्टर से, ये मुझे लगता है। तो ये ये सब परफॉर्मेंस है और सबसे बड़ी है राइटिंग। राइटर ने इतना अच्छा लिखा हुआ है कि बस मन गदगद हो जाता है।
तो आपको जब पहले सीजन के बाद दूसरे सीजन के लिए भी आपको ऑडिशन देना पड़ा था?
नहीं नहीं, दूसरे सीज़न के लिए ऑडिशन नहीं देना पड़ा। दूसरे सीज़न के लिए मुझे डायरेक्ट कॉल आया कि आपका रोल बढ़ गया है, आप ये करेंगे?
हाँ।
तो मैंने बोला हाँ करेंगे, ज़रूर करेंगे।
कितना मजा आया, क्योंकि आपने बहुत ही रियल मतलब प्ले किया है अपने कैरेक्टर को।
हाँ, वो लिखा ही इतना अच्छा है कि उसमें कुछ करने की ज़रूरत है नहीं।
तो मतलब हम क्रेडिट राइटर को दें, आपको ना दें।
क्रेडिट तो मेन राइटर को ही जाना चाहिए और डायरेक्शन को। हम लोग तो एज एन एक्टर परफॉर्म करते हैं, जो उसके थोड़े बहुत न्यूआंसेज होते हैं उसको देख के चुनौती चुनाना या कुछ भी करना, ये सब हम थोड़ा बहुत मैनेज।
चुनौती से याद आया, वो वाला जो आपका सीन है, वो चुनौती वाला, क्या मतलब प्यारा सीन है।
हाँ, वो तो अमेजोन प्राइम ने भी डाला था अलग से काट के, आ, कि मुझे प्लास्टिक वाला चुनौती से बढ़िया स्टील वाला चुनौती लगता है।
जी। <laughs> तो panchayat 2 की शूटिंग जब हो रही थी तो उस वक्त सेट पे कैसा माहौल होता था?
बहुत अच्छा माहौल होता है, बहुत अच्छे डायरेक्टर हैं, बहुत अच्छी टीवीएफ की बहुत अच्छी टीम है, बहुत प्रोफेशनल है, बहुत घर जैसा माहौल ही था और अच्छा से शूट करते थे, कोई प्रेशर नहीं रहता था।
जी।
जैसे आप कर रहे हैं कीजिए, और डायरेक्टर सर को ज़रा जैसे लगता था थोड़ा मॉड्यूलेशन चाहिए उनको तो वो बता देते थे, हम लोग वैसा कर देते थे।
जी। तो शूट करते वक्त रघु सर थे, सबके साथ आपके सीन्स हैं, तो उन लोगों के साथ, रघु सर के साथ काम करने का जो एक्सपीरियंस है वो कैसा रहा आपका?
बहुत अच्छा। वो लोग जब एक सेट पे आ जाते हैं, कोई भी बड़ा कलाकार हो, एक सेट पे आ जाते हैं तो वो को एक्टर हो जाते हैं, और को एक्टर हो जाते हैं मतलब कि अब बराबर हो गए। और उसके बाद जिसका जो डायलॉग है, जिसका जो स्टेटस है, वो उस हिसाब से प्ले करते हैं, तो उसमें कंफर्टेबल रहता है, उसमें कोई दिक्कत नहीं होती।
जी। एक आर्टिकल में तो ये भी लिखा था कि panchayat 2 के जो विलेन हैं वो दुर्गेश जी हैं।
हाँ।
ऐसे बहुत आर्टिकल आए हुए हैं। लोगों कनेक्ट कर गए, मैं यही जानता हूँ कि वो तो एक एक्ट, अच्छी एक्टिंग बुरी एक्टिंग कुछ नहीं होता, लोग कनेक्ट कर जाएं तो आपका कैरेक्टर हिट हो जाता है, नहीं तो बहुत अभी तो बहुत वेब सीरीज आ रही हैं, बहुत हर फ्राइडे को सैटरडे को वेब सीरीज आती हैं, लेकिन यही है कि लोग कनेक्ट कर गए इसीलिए इतना मीम्स बन रहा है या इतना वायरल हो रहा है वो। और वो कनेक्शन कैसे होता है ये आप मुझे बोलिएगा डिटेक्ट करने तो वो मैं भी डिटेक्ट नहीं कर सकता।
जी। जब Panchayat का कैरेक्टर आपको मिला था या जब आप लोग शूट कर रहे थे तो क्या उस वक्त ऐसा कुछ आभास हुआ था कि मतलब ये इतना हिट हो जाएगा कैरेक्टर?
नहीं नहीं, उस समय तो नहीं, उस समय तो नॉर्मल जैसे शूट करते हैं वैसे ही शूट कर रहे थे, जो जोक्स थे वो जोक्स वर्क कर रहे थे, डायरेक्टर साहब शूट कर रहे थे, बस डायरेक्शन बहुत अच्छा है और राइटिंग बहुत अच्छी है, इसलिए इतना निकल के आया है।
panchayat 2 जब लोगों ने देखा तो मुझे लगता है एक से दो दिन के बाद ही आपके वो पंच लाइंस, सबसे ज़्यादा तो आपके सारे पंच लाइंस वायरल होने लगे। आ, कल मैं पंकज त्रिपाठी सर का interview देख रहा था, अभी दिल्ली में उन्होंने interview दिया, तो उन्होंने आपका और अशोक सर का जिक्र किया कि हर किसी को Panchayat के हीरो और विलन में आप ही नजर आ रहे हैं, तो इस पे क्या कहेंगे कि हर कोई आपकी तारीफ कर रहा है?
इस पे मतलब मैं तो ओवरवेलम हूँ और सबको शुभकामना देना चाहूँगा, पंकज सर को भी, कि इन लोगों ने देखा। मैं तो काम दस साल से कर ही रहा हूँ, मेरे कई रोल्स हैं, गोली यादव या पाब्लो यादव, कई रोल्स मेरे हिट हुए, लेकिन Panchayat में कुछ ऐसा हुआ कि बड़ा था थोड़ा चंक, तो लोगों ने अच्छे से देखा तो लोग अप्रिसिएट कर रहे हैं। मैं तो सबको thanks ही बोल सकता हूँ। और
तो panchayat 2 के बाद आपने पूरा मतलब एक अपनी सादगी की पूरे हिंदुस्तान पूरे वर्ल्ड में आपने छाप छोड़ दी। panchayat 3 के क्या अपडेट्स हैं, हम आपसे जानना चाहेंगे।
मुझे ट्रूथफुली पूछिए तो मुझे अभी तक कोई अपडेट नहीं है, लेकिन हाँ अभी लिखा जा रहा है अभी नए सिरे से, ताकि उसकी क्वालिटी बरकरार रहे, इसलिए अभी लिखा जा रहा है बस।
नए लोग, जो लोग आते हैं मतलब बॉम्बे छोटे शहरों से, वो थिएटर करने आते हैं, कुछ लोग फिल्म करने आते हैं, तो उनको आप क्या राय देना चाहेंगे?
थिएटर तो मैं बोलूँगा कि दिल्ली इज़ बेस्ट जगह है, थिएटर दिल्ली में करना चाहिए। लेकिन अगर आप मुंबई आते हैं तो मुंबई में भी थिएटर के बहुत अच्छे संस्थान हैं, वहाँ भी कर सकते हैं आप प्रैक्टिस। लेकिन मुंबई महंगा शहर है, मुंबई महंगा शहर है, दिल्ली थोड़ा सस्ता शहर है, तो वहाँ पर आप दो तीन साल चार साल घिस सकते हैं, यहाँ भी घिस सकते हैं। लेकिन मेरे लिए बेस्ट है कि दिल्ली में आपको थिएटर करके अच्छे से मुंबई आना चाहिए। और मुंबई में जो मुंबई अगर आप आए हैं तो फिल्म करने के लिए आए हैं, मीडिया करने के लिए आए हैं, तो आपको उसमें लग जाना चाहिए।
और मेन है कि क्राफ्ट पे मजबूती से काम कीजिए, उसके बाद रास्ता बनता चला जाता है।
हमने आपकी इतनी सारी फिल्में देखी है, अभी आपकी आने वाली फिल्में और वेब सीरीज कौन-कौन सी हैं?
मेरी आने वाली फिल्म है रेड चिली की एक फिल्म आएगी भक्षक, और एक आमिर खान जी ने प्रोड्यूस की हुई फिल्म है वो आएगी, और एक हंसल मेहता जी ने प्रोड्यूस की हुई फिल्म है वो आपको डेढ़ बीघा ज़मीन। ये तीन फिल्में मेरी आने वाली हैं।
आपके पसंदीदा डायरेक्टर कौन है bollywood में?
bollywood में तो मुझे अनुराग कश्यप बहुत पसंद है।
आपके पसंदीदा एक्टर कौन है?
एक्टर नवाजुद्दीन सिद्दीकी मुझे बहुत पसंद
आपकी पसंदीदा एक्ट्रेस कौन है?
है। एक्ट्रेस तो सभी सभी एक्ट्रेस पसंद है मेरी। जानवी कपूर प्रेजेंट टाइम में।
आपके पसंदीदा राइटर कौन है?
राइटर तो मेरे नागार्जुन जी सबसे पसंदीदा राइटर हैं, उनकी रचनाएं पढ़ने में बहुत मज़ा आता है।
panchayat 2 के इतने सारे डायलॉग्स हिट हुए, तो वो वाला एक बार हो जाए, देख रहा है विनोद।
हाँ, वो बहुत अच्छा है। कुछ ऐसा है कि देख रहा है ना विनोद, अंग्रेजी बोल बोल के बात को कैसे घुमाया जाता है।
<laughs> और एक वो चुनौती वाला।
चुनौती वाला भी है कि हमको ना प्लास्टिक वाला चुनौती से बढ़िया स्टील वाला चुनौती लगता है।
अरे वो क्या है ना भैया कि स्टील वाला हेराता बहुत है ना, तो इसलिए हम प्लास्टिक वाला लेते हैं।
कहा सचिव जी, प्रधान जी के यहाँ से आ रहे हैं।
सर, आपने अपना इतना कीमती वक्त दिया, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
अरे बहुत बहुत थैंक यू आपको।